राइट टाइम है, उठो, तैयार हो और पढ़ना शुरू कर दो जोश के साथ। रेगुलर हो जाओ, बिल्कुल कोई क्लास मिस नहीं करनी, डेली का डेली होमवर्क करना है और कंपटीशन को बहुत बेहतरीन तरीके से हैंडल करना है। हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? बच्चों आज का जो ये वीडियो है ये आपको अलर्ट करने के लिए है। ये मेरी चिंता है जिसको बैठे-बैठे कभी-कभी मैं सोचता रहता हूं कि भाई जो बच्चे इस बार एग्जाम दे रहे हैं 2025 में, उनके लिए कंपटीशन कैसा होने वाला है, कंपटीशन बढ़ने वाला है इन बच्चों के लिए जिनको अब अभी हम पढ़ा रहे हैं और जो थोड़े दिनों में एग्जाम देंगे, या इनके लिए कंपटीशन इजी हो रहा है, क्या हो रहा है, इनके चांसेस बढ़ रहे हैं, ज्यादा हो रहे हैं, क्या हो रहा है। मतलब इस साल के जो डेटा है 2023 और 2024 के डेटा को देख के बड़ा शौक लगता है, डर जाता हूं मैं बैठे-बैठे। तो बच्चों मैं यहां पे आपको अलर्ट करने आया हूं, मैं आपको बताऊंगा कि भाई किस तरीके से आपको अब आगे चलना है। पिछले दो सालों में जो परसेंटाइल का गैप आया है, कट ऑफ में उछाल आया है, वो आप पे कैसे असर डालेगा, ठीक है ना। ये ऑनलाइन एजुकेशन और ये ऑफलाइन एजुकेशन जो बहुत जोर लगा के बहुत मेहनत करके बच्चों को पढ़ा रहे हैं, इनका हमारे कंपटीशन पे क्या फर्क पड़ेगा वो आपको अब सब पता चल जाएगा अभी। और बच्चों ये, ये बात मैं विद प्रूफ आपको समझाऊंगा ताकि आपको यकीन हो, क्योंकि जब तक आपको यकीन नहीं होगा तब तक आप उठ के चलोगे नहीं, स्टेप नहीं लोगे, ठीक है। देखो कट ऑफ की बात करते हैं, इसी से सारे फंडे क्लियर हो जाएंगे, सारे दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। बेटा 2024 यानी कि इस साल 93.23 गई है कट ऑफ, और पिछले साल कितनी थी 99, 90.77, ठीक है ना। ये गैप आपको छोटा लग रहा होगा पर छोटा है नहीं, बहुत बड़ा उछाल है ये, बहुत बड़ा चेंज है बच्चों। कंपटीशन बढ़ गया है बहुत ज्यादा, आप खुद देख लो आप यहां पे, और कोई कैटेगरी ऐसी नहीं है जिसमें ये कम हुआ हो, हर एक में बढ़ गया है। ये हिस्ट्री में पहली बार देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। कंपटीशन धीरे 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 बढ़ रहा है और अगले साल ये और बढ़ेगा, ये मैं बोल रहा हूं आपको। कैसे पता चल रहा है? ये नंबर से पता चल रहा है। एक तो ये कट ऑफ, एक तो कट ऑफ से पता चल रहा है, दूसरी बिल्कुल सारी की सारी चीज नंबर से पता चल जाती है। चौदह लाख पंद्रह हजार समथिंग स्टूडेंट्स ने इस बार एग्जाम दिया और ये यूनिक कैंडिडेट्स हैं, एक बच्चे को एक ही बार गिना गया है, ठीक है ना। 14 लाख प्लस स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है। पिछले साल ये कितना था? ये 11 लाख के आसपास था, इस बार 14 है, ठीक। ये बढ़ गए हैं बच्चे, क्यों बढ़ गए हैं? कंपटीशन में आ गए हैं। सर कोई भी आगे आ जाएगा, हमें तो इसका डर ही नहीं है। तो बच्चे नहीं, जो ये बच्चे बड़े हैं ना, ये होशियार बच्चों को कंपटीशन देंगे। जिन बच्चों का होना नहीं था उनको कुछ डर नहीं है इससे, उनका तो तब भी नहीं होना था, उनकी रैंक तब भी, लेकिन जिनकी रैंक अच्छी आनी है उनके लिए ये कंपटीशन बन गया है। क्यों? क्योंकि भाई आजकल क्या हो रहा है कि ऑनलाइन एजुकेशन इतने अफोर्डेबल हो गई है, कोर्सेज इतने अफोर्डेबल हो गए हैं और इतने अच्छे से डिवाइसेस पे चल जाते हैं कि दूर गांव के कोने में बैठा हुआ बच्चा भी पढ़ सकता है। जैसे मैं अपना ही एग्जाम्पल लेता हूं, हम मोशन में जो कोर्स दे रहे हैं इतने अफोर्डेबल प्राइसेस पे दे रहे हैं कि गांव के कोने में दूर दूर से बैठे हुए बच्चे हमें thank you बोलते हैं कि thank you sir, मेरा सपना था इतने बड़े बड़े टीचर से पढ़ने का जो मैं सोच भी नहीं सकता था पूरा होगा, आज मैं उन टीचर से अपने घर बैठ के पढ़ रहा हूं। खुद हमको मैसेजेस आते हैं। आप खुद सोचो, जो बच्चा पांच हजार रुपए भी अफोर्ड नहीं कर सकता उसको दिग्गज टीचर उसके घर में पढ़ा रहे हैं, बैठे बैठे को पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। आप देखो वो बच्चे में अगर पढ़ने की इच्छा शक्ति है, उसका कैलिबर है, तो वो कंपटीशन में आ जाएगा आपके, ठीक। और अगर अच्छा बच्चा और उसको पढ़ने को मिल गया तो सीधे ये परसेंटाइल जो ऊपर की परसेंटाइल वाले हैं उन्हीं को हिट करेगा। क्यों? आप सोच करके रखो, जिस बच्चे ने सोचा कि मेरी तो 91 परसेंटाइल है, कितने 92 परसेंटाइल है, तो मेरा तो कट ऑफ निकलेगा। लेकिन वो बच्चा आ गया अच्छा पढ़ने वाला, उसने इस कट ऑफ को ऊपर पहुंचा दिया, तो 92 परसेंटाइल वाले की तो नहीं निकला। क्या जिसकी 80 परसेंट थी उसका निकलना था, उसका तो तब भी नहीं निकलना था। तो इस कंपटीशन का नुकसान किसको है? इसका कंपटीशन का नुकसान है आपको, जो बहुत मेहनत करके पढ़ रहे हैं। बेटा आपको और ज्यादा मेहनत से पढ़ना है, आप इस बात को आप समझ जाओ तो ये कंपटीशन ना बच्चों इंक्रीज हो रहा है। आप यहां से देख सकते हो, इससे तो बिल्कुल ही क्लियर हो जाता है। आप देखो यहां पे इस नंबर को देखो, 99.5 परसेंटाइल पे 2023 में 5800 रैंक थी और अब 8000 है। इससे तो कुछ लेना देना नहीं है ना। परसेंटाइल तो मेरिट बेस्ड होती है, वो तो मार्क्स बेस्ड होती नहीं है। इस बार 8000 रैंक है उस पर, पिछली बार अट्ठावन से बहुत बड़ा चेंज है। और ये देखना जरा 99 परसेंटाइल पे, ठीक है ना बच्चों, पिछले साल यानी कि 2023 में 11000 समथिंग रैंक थी जिनकी 99 परसेंटाइल थी, अच्छा कॉलेज मिल रहा था। इस बार उनकी 16000 रैंक है, 5000 रैंक का डिफरेंस है। अगर 5000 रैंक का डिफरेंस आ जाता तो आपकी मनपसंद ब्रांच, आपकी मनपसंद कॉलेज सब निकल जाते, कुछ नहीं मिलता, कुछ नहीं बचता इतने पे, ठीक। तो बेटा कंपटीशन इंक्रीज हो गया है, बढ़ गया है। तो मैं, मेरा टारगेट बच्चों यहां पे आपको डराना नहीं है, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी डराना नहीं है, लेकिन डर लगना चाहिए। इस बार बहुत सारे बच्चे रोए हैं कि सर मेरी तो कट ऑफ ही नहीं निकली, मुझे तो एडवांस देने का मौका ही नहीं मिला। तो बच्चों मैं आपको यहां पे अलर्ट करने आया हूं कि बच्चों पढ़ना शुरू कर दो, एकदम राइट टाइम है अभी, एकदम राइट टाइम है। उठो, तैयार हो और पढ़ना शुरू कर दो जोश के साथ। रेगुलर हो जाओ, बिल्कुल कोई क्लास मिस नहीं करनी, डेली का डेली होमवर्क करना है और कंपटीशन को बहुत बेहतरीन तरीके से हैंडल करना है। ठीक है बच्चों, अब कर लोगे तो संभाल लोगे, अगर थोड़ा सा भी टाइम निकल गया तो कोई ना कोई आपको पीछे धकेल के खुद आ जाएगा आगे। तो अपने कंपटीशन को पहचानो और पढ़ना शुरू कर दो। बेस्ट ऑफ लक बच्चों, मेरी तरफ से मैं हमेशा आपके साथ हूं, ठीक है ना, पढ़ते रहिए। Thank you.
मोशन है तो भरोसा है।